नमस्कर दोस्तो मेरे नम सिरीकान कुमर अब देख रहे टू जेट प्रोसेस आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तो पीएम किसान समान इधी योजना का अगला किस्त जो दिसंबर के महिने में आने वाली थी वह किस्त आप लोग के अब नहीं मिलेगा क्योंकि पीए PME किवाईसी क्या है PME किवाईसी सभी किसानों का करवाना जरूरी है क्या PME किवाईसी घर पर हम खुद से कैसे कर सकते हैं और दोस्तो कौन किसान को हमेशा हमेशा के लिए PM किसान समान इधी योजना का लब बंद होने वाला है तो यह सारा कुछ इस वीडियो में आपको step बैश टेप करके बतलाने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले मेरे चनल पे नही है तो मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लिए ब लाइकान घंटी को भी प्रेस कर लिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पहुंच पाहल तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों यहां पे देखिए पेपर कटिंग के अनुसार यहां पे बताया गया है और दोस्तों मेरे पास जो भी जनकारी है इस वीडियो में आपको हम बतलाने वाला हूं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पेपर कटिंग के अनुसार यहाँ पे बताया गया है PM किसान योजना में बड़ा बदलाओ EKYC के बीना नहीं आएगी दस्वी किस्त PM किसान समान इदी योजना की दस्वी किस्त का इंतेजार कर रहे हैं 12 करोड से अधिक लभारती किसानों के लिए बड़ी खबर है PM किसान समान इदी योजना 2021 में मोधी सरकार ने बड़ा बदलाओ किया है 15 दिसंबर तक जारी होने वाली अगली किस्त का पैसा आपको तभी मिलेगा जब आप EKYC कुरक कर लेंगे इसके बीना आपकी किस्त लटख सकती है सरकार इस योजना में ये अनिर्वाय कर दिया है सरकार ने योजना में रजिस्टर्ट किसानों के लिए EKYC अधार अनिर्वाय कर दिया है PM किसान का official portal पर कहा गया है कि अधारित OTP परमानी करन के लिए किसान कोणर में EQIC विकल पर क्लिक करें और बायोमेट्रिक परमानी करन के लिए निकरतम CAC केंदर में समपर करें वैसे घर पर भी आप कर सकते हैं अपने मोबाइल या लैप्टोप या कम्प्यूटर के मदद से अब दोस्तों बात करते हैं कौन किसान को PM किसान समानी दी वजना के लाप नहीं मिलेगा हमेशा हमेशा के लिए उसका बंद हो जाएगा जो किसान परिवार में कोई भी टेक्स देती है सरकार का उन किसानों को जो है कि PM किसान समानी दी योजना का लाब बंद कर दिया जाएगा और जो लोग खेती की जमीन की इस्तेमाल क्रिसी कार्ज की जगा दूसरे काम में करते हैं और खेती नहीं करते हैं उन लोग किसानों को जो है कि पैसा बंद कर दिया जाएगा PM किसान योजना का और वैसे किसान जो दूसरों के खेतों पर किसानों के काम करते हैं लेकिन खेत के मालिक नहीं होते हैं यदि कोई किसान खेती कर रहा है लेकिन खेत उसके नाम से नहीं है अगर खेत उसके पीता या दादा के नाम है अगर कोई खेती की जमीन का मालिक है लेकिन वह सरकारी करमचारी है या रिटायर हो चुका है महजूद या पूर्व सांसत विधायक मंत्री प्रोफेसनल रजिस्टर डॉक्टर इंजिनियर ओकील चार्ट एकॉंट्स या उनके पर अलब बंद कर दिया जाएगा दोस्तों PMEKYC से हमें लगता है कि अब जो है कि हर किसान को साल में एक वार EKYC करने पड़ेगा दोस्तों सरकार को इसे पता चलेगा कौन सा ब्यक्ति को मृत हो गया कौन सा ब्यक्ति अभी जिन्दा है दोस्तों हमें ऐसा लगता है अब दोस् आप खुद से कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए यहां पर दिखिए दोस्तों एक लिंक जारी किया गया है EKYC तो इस वाले option पर आपको क्लिक करना इस परकार से क्लिक करने के बाद अगला page इस परकार से यहां पर open हो जाएगा और यहां पर आपको देखने के मिल जाएगा अ सबसे पहले इस box में अधार number को type कर लेना है इस capture code को इस box में आपको type कर लेना है उसके बाद search के button पर click कर देना है पर दोस्तों यहां पर पूरी तरह से यहां पर link पूरा यहां पर चालू नहीं किया गया है इसमें कुछ option को और जोड़ा जाएगा और दोस्तों यहां से उ वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो के लाइक कर जाएगो मेरे चैनल पर नहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर जाएगो ब्लैकर घंटी को भी प्रेस कर लीचेगा